नमस्कार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे Jharkhand Home Guard Bharti, जो कि पलामू में शारीरिक जांच परीक्षा होना है, उसके लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करें, कहां से करें, शारीरिक जांच परीक्षा में क्या लेकर जाना है, उस दिन क्या-क्या होगा, दौड़ कितना लगाना है, दौड़ के बाद लिखित परीक्षा में क्या होगा, उस दिन लिखित परीक्षा में क्या लिखना होगा, इन सभी पर विस्तार से चर्चा करेंगे। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें और हाँ, अपने आसपास के दोस्तों के पास शेयर अवश्य करें। तो सबसे पहले आपको बता दें कि पलामू गृह रक्षा वाहिनी के लिए शारीरिक जांच परीक्षा दो बारह से लेकर बीस बारह तक होना है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्रेस विज्ञप्ति निकाला गया है और इसमें पलामू जिला अंतर्गत गृह रक्षक के रूप में नव नामांकन हेतु इच्छुक अभ्यर्थियों से विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार तेईस के तहत ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्त किए गए थे। सफलतापूर्वक समर्पित आवेदन के आलोक में आवेदकों का प्रखंडवार शारीरिक जांच परीक्षा, हिंदी लेखन परीक्षा और तकनीकी परीक्षा पुलिस केंद्र पलामू अवस्थित स्टेडियम में लिया जाना है। इसके लिए तिथि का निर्धारण किया गया है। तो आपको बता दें कि सबसे पहले पाटन प्रखंड के लिए दो दिसंबर को समय का निर्धारण किया गया है, वो भी सिर्फ पुरुष उम्मीदवार को ही दो दिसंबर को जाना है। तो आपको बता दें कि पाटन के जितने भी पुरुष हैं सिर्फ वही जाएंगे और महिला के लिए अलग से समय का निर्धारण किया गया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, महिलाओं के लिए अलग समय का निर्धारण किया गया है। तो आप अपने समय पर अवश्य वहां पे पहुंचे। और आपको बता दें कि तकनीकी दक्षता जो सिर्फ शहरी उम्मीदवारों के लिए है, उनके लिए बीस बारह को समय का निर्धारण किया गया है। तो आपको बता दें यहाँ पे अभ्यर्थियों को फोटोयुक्त ऑनलाइन पावती लाना अनिवार्य किया गया है। तो आप पावती को यदि डाउनलोड नहीं किए होंगे तो यहाँ देख सकते हैं requirement dot Jharkhand dot G O V dot in website पर जाकर अपनी पावती डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि पावती डाउनलोड करने में किसी भी तरह की समस्या हो तो आप Palamu dot N I C dot in से संपर्क कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे अभ्यर्थियों के लिए कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं दी गई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अभ्यर्थियों को पावती के अलावा अपने साथ कोई भी अन्य सामग्री तथा इलेक्ट्रॉनिक गैजेट, मोबाइल आदि मैदान के अंदर ले जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो यहाँ पे सिर्फ पावती ही लेकर जाना है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं आपको इसमें कितना दौड़ना है, कितना दौड़ पर कितना अंक दिया जाएगा। साथ ही साथ आप शारीरिक परीक्षा के बाद लिखित परीक्षा में क्या लिखें जिससे कि आप पास कर सकते हैं, और शारीरिक परीक्षा सिर्फ क्वालिफाई होगा या इसमें भी मार्क मिलेगा, इसके बारे में पूरी जानकारी देते हैं।
तो आपको बता दें कि यहाँ पे गृह रक्षा वाहिनी पलामू का जो विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार तेईस था उस पर पहुँच चुके हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रखंडवार कितना रिक्तियाँ हैं उसके बारे में भी जानकारी दिया गया है, तो आप अपनी सुविधा अनुसार पढ़ सकते हैं। इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप Palamu dot N I C dot in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ requirement dot Jharkhand dot N I C dot in से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बता दें कि शारीरिक मापदंड में पुरुषों के लिए लंबाई जो है वो एक बासठ सेंटीमीटर निर्धारित किया गया है, जिसमें सामान्य ओबीसी और बीसी वन टू दोनों ही कैटेगरी आते हैं। वहीं एससी एसटी कैटेगरी के लिए एक संतावन निर्धारित है। वहीं पुरुषों के लिए सिर्फ सीना का जो है वो माप उनासी सेंटीमीटर सामान्य ओबीसी सभी के लिए है और एससी एसटी के लिए छिहत्तर सेंटीमीटर है। वहीं महिलाओं की बात करें तो इनके लिए एक अड़तालीस सेंटीमीटर सिर्फ हाइट मापी जाएगी। तो चलिए आगे इसके बारे में जो तकनीकी दक्षता है आपको बता दें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ शहरी क्षेत्र के लिए है। जो शहरी क्षेत्र में गृह रक्षक वाहिनी के लिए अभ्यर्थी आवेदन किए हैं उनके लिए है। तो चयन प्रक्रिया में यहाँ पे आप देख सकते हैं गृह विभाग Jharkhand सरकार Ranchi की अधिसूचना संख्या चौवन सौ बयालीस दिनांक बीस दस चौदह के आलोक में चयन समिति द्वारा निर्धारित चयन प्रक्रिया के अंतर्गत निम्नलिखित जांच परीक्षा ली जाएगी, जिसमें शारीरिक जांच परीक्षा इसके अंतर्गत एक मील, एक मील का मतलब होता है एक पॉइंट छः किलोमीटर की दौड़, ऊंची कूद, लंबी कूद, शॉर्ट पुट सम्मिलित होगा, जिसमें अंक भी प्रदान किए गए हैं। आपको बता दें इस दौड़ में पुरुषों के लिए पाँच मिनट या उससे पहले दौड़ने पर बीस अंक दिए जाएंगे। आप यहाँ पे स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। और पाँच मिनट या उससे अधिक छः मिनट के अंदर पर दस अंक दिए जाएंगे और यदि छः मिनट से ज़्यादा लगता है तो ऐसे अभ्यर्थियों को अयोग्य मान लिया जाएगा। वहीं महिलाओं के लिए एक मील का दौड़ आठ मिनट या उससे पहले दौड़ने पर बीस अंक और आठ मिनट या अधिक या दस मिनट के अंदर दस अंक दिए जाएंगे और दस मिनट से अधिक समय लेने वाले अयोग्य घोषित किए जाएंगे। वहीं आप देख सकते हैं ऊंची कूद पुरुषों के लिए न्यूनतम चार फीट जिसमें पाँच अंक दिए जाएंगे और महिलाओं के लिए न्यूनतम तीन फीट है जिसमें पाँच अंक दिए जाएंगे। वहीं पुरुषों के लिए अधिकतम पाँच या पाँच से अधिक होने पर दस अंक दिए जाएंगे और पुरुषों के लिए चार या चार से अधिक पर दस अंक दिए जाएंगे। वहीं लंबी कूद में भी पुरुषों के लिए बारह फीट न्यूनतम है जो कि पाँच अंक और महिलाओं के लिए नौ फीट न्यूनतम है, जिसमें पाँच अंक और अधिकतम तेरह से अधिक पर दस अंक या तेरह पर दस अंक दिए जाएंगे। वहीं अब बात करते हैं शहरी गृह रक्षक अभ्यर्थियों के लिए, उन्हें दौड़ में छः मिनट या उससे पहले पर बीस अंक और महिलाओं को आठ मिनट या उससे पहले पर बीस अंक दिए जाएंगे। वहीं अब बात कर लेते हैं हिंदी लेखन परीक्षा में क्या होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं शारीरिक जांच में योग्य पाए जाने पर अभ्यर्थियों को हिंदी लेखन दक्षता की परीक्षा में शामिल होना पड़ेगा, जिसमें ग्रामीण गृह रक्षक के लिए सातवीं कक्षा तथा शहरी गृह रक्षक के लिए दसवीं कक्षा के स्तर अनुसार लेखन क्षमता की जांच की जाएगी। यह सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग होगा, पूर्णतः पूरी तरह से पूर्णांक इसमें सौ होगा, जिसमें उत्तीर्णांक यानी पास होने के लिए आपको तीस अंक लाना अनिवार्य होगा। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और पूरी जानकारी मिल चुकी होगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब अवश्य कर ले, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यदि आपके पास किसी भी तरह का राज्य स्तरीय या राष्ट्र स्तरीय खेल कूद भी हो तो आपको छः अंक राष्ट्रीय स्तर और राज्य स्तरीय पर तीन अंक दिए जाएंगे प्रथम श्रेणी को। उसी तरह से शहरी गृह रक्षक अभ्यर्थियों के लिए स्नातकोत्तर पर दस अंक और स्नातक पर आठ अंक दिए जाएंगे। तो आप देख सकते हैं जो भी आपको जानकारी लेनी होगी वो आप जैप आईटी Ranchi का ऑफिशियल वेबसाइट requirement dot Jharkhand dot in से एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं और यहीं से आप जानकारी भी ले सकते हैं। और साथ ही साथ आपको एडमिट कार्ड लेकर जाना अनिवार्य है, तो आप एडमिट कार्ड अवश्य डाउनलोड कर लें। और किसी भी तरह की समस्या हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.